मंगलवार के दिन करें हनुमान जी के प्राचीन संकटमोचक मंदिर के दर्शन। हरिद्वार शहर में हनुमान जी का एक ऐसा मंदिर है जहां दूर दूर से भक्त अपनी मनोकामनाएं लेकर आते हैं। ऐसे में प्राचीन गणेश घाट पर स्थित दक्षिण मुखी हनुमान मंदिर में भक्तों का तांता लगा रहता है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार इस मंदिर में दीया जलाने और पूजा पाठ करने से इकतालीस दिनों में दुख दूर हो जाते हैं। हरिद्वार के गणेश घाट पर बना संकटमोचन हनुमान जी का यह मंदिर प्राचीन है। मंगलवार और शनिवार को इस मंदिर में श्रद्धालुओं की भीड़ रहती है। कहा जाता है कि हरिद्वार में हनुमान जी के बहुत से मंदिर हैं, लेकिन दक्षिण मुखी हनुमान जी का सिर्फ यही एक मंदिर है। मंदिर के मुख्य पुजारी अविनाश गिरी बताते हैं कि यह मंदिर अति प्राचीन है। श्री राम, सिया राम लिखने से दूर होते हैं कष्ट। मुख्य पुजारी ने बताया कि मंदिर में श्रद्धालु दूर दूर से अपनी मनोकामना लेकर आते हैं, जो इकतालीस दिनों में पूरी भी हो जाती है। दर्शन करने आए श्रद्धालु प्रशांत शुक्ला ने बताया कि मंदिर में शनिवार और मंगलवार को लोगों की लंबी कतार लगी रहती है। मंदिर में आने वाले श्रद्धालु यहां रखी पुस्तक में श्री राम, सिया राम लिखते हैं। भगवान का नाम लिखने से लोगों के सभी कष्ट दूर होते हैं। स्कंद पुराण में मंदिर का उल्लेख। तीर्थ पुरोहित ने बताया कि गणेश घाट पर स्थित दक्षिण मुखी हनुमान मंदिर अनादिकाल से है। इसका वर्णन स्कंद पुराण के केदार खंड में भी किया गया है। वह बताते हैं कि हनुमान जी के दक्षिणमुखी मंदिर में पूजा पाठ करने से सभी रोगों का नाश हो जाता है।